So hey guys, welcome to my new video So guys, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे Android Instagram पर iPhone की तरह story लगा सकते हो बिना किसी app को download किये With Shadow PNG के साथ and IU16.4 emoji भी आप कैसे अपने Instagram story पर use कर सकते हो वो भी आपको proof के साथ दिखाऊंगा तो वीडियो स्टार्ट करते हैं So guys, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आप अपने Android phone में iPhone की emojis को कैसे यूज़ कर सकते हो दो तरीके आपको बताऊंगा जिससे आप easily emojis install कर पाऊगे तो सबसे पहले आपको अपने phone के theme store को open कर लेना है और अगर आपको themes app नहीं मिल रहा है तो simply home screen पर आके screen पर long press करके रखना और यहाँ पर wallpaper की icon पर क्लिक करना तो आप easily theme store पर आ जाओगे आने के बाद उपर आपको fonts पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको search करना है why us 16 emoji तो आप जैसे ही search करोगे उपर ही आपको दिख जाएगा तो उस पर क्लिक करो और इसे apply कर लो तो यहाँ पर emojis apply हो चुकी है और अब मैं आपको instagram पर भी emojis add करके दिखा देता हूँ emojis add कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं iPhone की emojis 100% work कर रहे हैं तो अब मैं आपको दूसरा तरीका पता देता हूँ और अगर आपके phone में iPhone की emojis work नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए आपको इस app को download कर लेना है link आपको description में मिल जाएगा download करने के बाद simply इसे open करना है and login कर लेना है login करने के बाद उपर आपको setting का options हो रहा होगा simply उस पर क्लिक करो themes and UI पर जाओ यहाँ पर आप emoji tab पर क्लिक करो from local stories पर जाके यहाँ पर आपको I use emojis 16.tf करके एक file मिलेगी इस file करने के भी मैंने description में दे दिया है इस file पर क्लिक करके इसे select कर लो तो यहाँ पर भी emojis apply हो चुके हैं अब आपको story पर emojis use करके दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो सारे I use emojis work कर रहे हैं ओके तो अब आप अपने android phone में iPhone की तरह story कैसे लगा सकते हो तो उसके लिए simply आपको instagram को open कर लेना है and reels पर जाके किसी भी reel को अपनी story पर add कर लेना है story add करने के बाद यहाँ पर आपको click करना है photo पर जाके इन में से किसी भी png को add कर लेना है इन सारे png का link आपको description में जाएगा png add करने के बाद इसे आपको अच्छे से set कर लेना है तो यहाँ पर आपकी story almost iPhone के जैसे लग चुकी है नीचे आप iPhone की तरह username भी डाल सकते हो और अगर आपको बिना किसी png को add करे iPhone की तरह story लगाना चाहते हो तो मुझे comment करके जरूर बताना तो आज की बीडियो में बस इतना ही I hope आपको बीडियो पसंद आयोगी बीडियो पसंद आज़े तो बीडियो को लाइक करना और चैनल को subscribe नहीं कर तो चैनल को subscribe कर लो तो मिलते हैं नेस्ट बीडियो में तब तक कि लिए जैस्री राम